के लिए कहा था कि अंडर 19 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल के बारे में बात करेंगे, जो कि करनी चाहिए। क्या खेल दिखाया हमारे लड़कों ने और फाइनल में जगह पक्की कर ली है, लेकिन सोशल मीडिया पर उससे भी बड़ा बम फूट गया है। अंबानी जी अपने बच्चों की शादी में भले ही बियॉन्से को नचा रहे हो, लेकिन उनकी ipl टीम में मनहूसियत नाच रही है। ipl के इतिहास की सबसे कामयाब टीम मुंबई को ऐसा लगता है नजर लगी है, भयंकर वाली। इनकी टैगलाइन है कि दुनिया हिला देंगे, लेकिन इनकी खुद की दुनिया हिली पड़ी है। मुंबई इंडियंस का मोटो है वन फैमिली, लेकिन इस फैमिली में दरार पड़ चुकी है। ये बागबान वाली फैमिली हो गई है, जिसमें ऐसा लग रहा है कि रोहित शर्मा अमिताभ बच्चन है और हार्दिक पांड्या अमन वर्मा के रूप में उनकी निकम्मी औलाद। सारा ड्रामा तो आपको पता ही है, रोहित शर्मा का मुंबई की कप्तानी से निकाला जाना और फिर उनकी कप्तानी हार्दिक पांड्या को मिल जाना। बहुत बवाल हुआ था इस डिसीजन पर पिछले साल। मुंबई की टीम की पीआर मैनेजमेंट ने यह बोलकर मामला रफा दफा करा कि इस डिसीजन में रोहित शर्मा की सहमति शामिल थी, लेकिन कल एक इंस्टाग्राम पोस्ट ने उनके दावों की पोल वैसे ही खोल दी जैसे नेताजी के वादे की पोल चुनाव से पहले बनी टूटी सड़क खोल देती है।
अरे बाप।
मार्क बाउचर से पूछा गया कि रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या को कप्तानी देने का क्या मतलब था, तो बाउचर भैया बोले कि ये क्रिकेटिंग डिसीजन था। उसके ऊपर बाउचर ने यह भी बोला कि ऐसा इसलिए किया गया ताकि रोहित शर्मा कप्तानी के बोझ से फ्री हो जाए और अपनी बल्लेबाजी पर ध्यान दे। अब यहां तक तो जो उन्होंने बोला वो वही रटी रटाई बात थी जो मुंबई मैनेजमेंट ने बोली, लेकिन यहां आया कहानी में ट्विस्ट, और ट्विस्ट कौन लेकर आया?
बोलो बोलो, टेल टेल।
कोई क्रिकेटर या कोई रिपोर्टर नहीं, भाभी, अपनी रितिका भाभी। रितिका भाभी ने इस पोस्ट पर कमेंट करके लिखा, so many things wrong with this, यानी इस बात में कितनी सारी चीजें गलत हैं। अब यह समझ नहीं आया कि भाभी ये बोल रही हैं कि जो रोहित शर्मा के साथ हुआ वो गलत है, या फिर जो मार्क बाउचर बोल रहे हैं वो गलत है। जो भी बात हो, रोहित शर्मा या उनकी फैमिली से मुंबई की कप्तानी जाने के बाद आने वाला यह पहला कॉमेंट था और इस कॉमेंट ने इंटरनेट पर तूफान ला दिया। साफ हो गया कि मुंबई और रोहित शर्मा के बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा। रोहित और हार्दिक पांड्या फैंस के बीच एक बार फिर से तलवारें खींच गई। एक तरफ पांड्या फैंस का यह कहना था कि रोहित शर्मा के फैंस को मूव ऑन कर जाना चाहिए। पिछले कुछ समय से ipl में रोहित शर्मा का बल्ला शांत रहा है और हर फ्रेंचाइजी को यह हक होता है कि वो फ्रेंचाइजी की बेहतरी के लिए जिसको मर्जी उसको कप्तान बनाए।
बात तो सही है। <laughs>
वहीं दूसरी तरफ रोहित के फैंस का कहना है कि एक ऐसा कप्तान जिसने मुंबई को ipl की टॉप टीम बना दिया, उनके साथ इस तरह का बर्ताव नहीं होना चाहिए था। बेंगलुरु और चेन्नई के फैंस ने तो रोहित शर्मा को अपनी टीम में आने का ऑफर भी दे डाला। हालांकि इतना बवाल होने के बाद जिस पोस्ट पर रितिका भाभी ने कमेंट किया था वो पोस्ट डिलीट कर दी गई।
क्या बात कर रहा है?
अब तो मुझे ipl का बेसब्री से इंतजार हो रहा है। मुझे देखना है कि हार्दिक और रोहित एक ही टीम में किस तरह से परफॉर्म करते हैं। आपके हिसाब से क्या मुंबई की टीम मैनेजमेंट ने रोहित के साथ गलत किया? रितिका भाभी के मैसेज का क्या मतलब हो सकता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हां, हमारे अंडर 19 वर्ल्ड कप टीम के लिए भी दो शब्द जरूर कहिएगा। कप्तान उदय सहारन की वजह से हमने सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका को हरा दिया और अब 11 फरवरी को फाइनल खेलेंगे पाकिस्तान या फिर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारतीय टीम। हम मिलते हैं कल आपसे एक और कड़क वीडियो के साथ।